अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूवर्स, मैं हूं कामरान और आप देख रहे हैं MLT Hub with kamran। कैसे हैं डियर व्यूवर्स, उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। आज की वीडियो का जो टॉपिक है वो है G6PD test, जिसे कहा जाता है ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट डिहाइड्रोजिनेज। बहुत इंपॉर्टेंट टेस्ट है, आप लोग के लिए सीखने के लिए बहुत कुछ मिलेगा, तो वीडियो को मुकम्मल तौर पर देखिएगा। शुरू करते हैं अपना topic G6PD test. Dear viewers, जो दोस्त मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और साथ में जो बेल का निशान है उसे भी दबा दीजिए ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल सके। सबसे पहले हम ये जानेंगे कि G6PD है क्या। G6PD एक एंजाइम है और ये एंजाइम हमारे जिस्म के हर सेल में मौजूद होता है, लेकिन इस G6PD enzyme की ज़्यादातर अहमियत जो है वो Red Blood Cells में होती है और ये Red Blood Cells के लिए बहुत ज़्यादा अहम होता है। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ आपने याद रखना होगी, बल्कि नोट करना होगी, और वो ये कि जिन लोगों में G6PD deficiency होती है, यानी जिन लोगों के सेल्स में, Red Blood Cells में G6PD enzyme नहीं होता, तो ऐसे लोग जब ख़ास किस्म के कुछ मेडिसिन्स का इस्तेमाल करते हैं या जब वो फेवाबीन यानी मटर खाते हैं या जब इनमें कुछ ख़ास किस्म के इन्फेक्शंस होते हैं या जब इनके जिस्म में ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस डेवलप होता है, तो ऐसे लोगों के जिस्म में Red Blood Cells की हेमोलिसिस शुरू हो जाती है और बहुत क्रॉनिक टाइप का और बहुत सख्त किस्म का हेमोलिटिक एनीमिया जो है वो डेवलप हो जाता है। अभी हम बात करेंगे कि इस G6PD enzyme की हमारे जिस्म में क्या फंक्शन है या हमारे जिस्म में क्या काम करता है। तो ये हमारे जिस्म में हमारे जो Red Blood Cells होते हैं तो उसकी ये हिफाजत करता है टॉक्सिक प्रोडक्ट से। ये टॉक्सिक प्रोडक्ट्स उस वक्त जिस्म में बनते हैं जब सेलुलर मेटाबॉलिज्म होता है। इसके अलावा ये हमारे Red Blood Cells की हिफाजत करता है कि ये Red Blood Cells टूटे ना, इनकी हेमोलिसिस ना हो। इसके अलावा हमारे जिस्म में जो सेल्स होते हैं तो उसकी भी ये G6PD enzyme हिफाजत करता है उस वक्त जब जिस्म में ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस डेवलप होता है। ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस क्या है? ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस में इम्बैलेंस आ जाता है फ्री रेडिकल्स के बीच में और एंटीऑक्सीडेंट्स के बीच में। फ्री रेडिकल्स कुछ मॉलिक्यूल्स होते हैं जिनमें जो ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल्स होते हैं तो वो मसावी नहीं होते, और इन फ्री रेडिकल्स का नुकसान ये होता है कि ये जिस्म में आते हैं और किसी भी चीज़ के साथ ये अटैच हो जाते हैं, तो एंटीऑक्सीडेंट के साथ इनका इम्बैलेंस आने की वजह से बहुत ज़्यादा सेल्स की डिस्ट्रक्शन फिर होती है हमारे जिस्म में। तो इस सेल्स को डिस्ट्रक्शन से, टूटने से बचाने के लिए ये G6PD enzyme cells के अंदर मौजूद होता है जो सेल्स की हिफाजत करता है। अभी हम बात करेंगे कि इस G6PD enzyme की तशख़ीसी अहमियत क्या है। तो एक इस टेस्ट की मदद से हम हेमोलिटिक एनीमिया का पता लगा सकते हैं, ख़ासकर उस हेमोलिटिक एनीमिया का जिसकी वजह G6PD deficiency होती है। दूसरा, इस टेस्ट की मदद से हम बच्चों में जॉन्डिस की वजह का पता लगा सकते हैं।
जॉन्डिस कहते हैं यरकान को। कुछ बच्चों में यरकान जॉन्डिस बहुत ज़्यादा अरसे के लिए रह जाता है, तो इसकी वजह जानने के लिए हम G6PD enzyme का टेस्ट करते हैं। जिन बच्चों में G6PD enzyme नहीं होता या कम होता है तो उनमें फिर यरकान ज़्यादा वक्त के लिए रहता है और उसका पता इस टेस्ट की मदद से बहुत आसानी से चल जाता है। इस टॉपिक का सबसे अहम पार्ट जो है तो वो इस Normal Range में है और Normal Range में मैं आपको जो डिफरेंट मेथड्स यूज़ होते हैं तो उसकी Normal Range के मुतल्लिक मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले जो टेस्ट इसके लिए होता है वो कहलाता है स्क्रीनिंग एंजाइमेटिक टेस्ट और इस स्क्रीनिंग एंजाइमेटिक टेस्ट में कलर चेंज को देखा जाता है। तो अगर कोई भी कलर चेंज नहीं आएगा और 60 मिनट से वक्त ज़्यादा गुजर जाएगा तो ये टेस्ट पॉजिटिव कहलाता है। और इस वाइल को आप देख सकते हैं, ये वाइल यूज़ होती है जिसमें एक कैप्सूल होता है और कुछ ब्लड और रिएजेंट्स डालने के बाद कलर चेंज देखा जाता है। तो अगर इस तरह का कलर चेंज इसका नहीं होगा और ब्लैक होगा या डार्क ब्लू होगा तो ये टेस्ट फिर पॉजिटिव होता है। और अगर नेगेटिव होगा तो उसमें 60 मिनट के अंदर अंदर जो कलर चेंज है वो आ जाता है और ये रिज़ल्ट फिर नेगेटिव कहलाता है। और इस वाइल में आप देख सकते हैं कि जो कलर है तो वो डार्क ब्लू या ब्लैक से हो जाता है ब्राउन। दूसरे नंबर पर जो टेस्ट इसके लिए किया जाता है तो वो कहलाता है G6PD quantitative assay, जिसमें ये इलाइजा की किट आप देख सकते हैं, ये यूज़ करते हैं, या एडवांस मशीनरी के कुछ किट्स हैं वो भी यूज़ किए जा सकते हैं। और इसके लिए जो Normal Range होती है तो वो होती है सात अशारिया ज़ीरो से लेकर बीस अशारिया पाँच units per gram of haemoglobin. तीसरे नंबर पर जो टेस्ट इसके लिए किया जाता है तो वो कहलाता है रैपिड डायग्नोस्टिक टेस्ट, जिसमें ये देख सकते हैं आप इस पिक्चर में जो स्ट्रिप मेथड है तो वो इस्तेमाल किया जाता है और इसके लिए कैसेट्स बने, बने होते हैं तो उस पर यह टेस्ट लगाया जाता है। और अगर कैसेट का रंग तब्दील होगा तो हम कहेंगे कि नेगेटिव है, अगर तब्दील नहीं होगा तो हम कहेंगे कि पॉजिटिव है और इसका रिज़ल्ट या Normal Range भी पॉजिटिव और नेगेटिव में दी जाती है। अभी हम बात करेंगे कि G6PD test के लिए खून का नमूना किस बोतल में लिया जाता है। तो 3 से 5 ml खून का नमूना लिया जाता है EDTA tube में और फिर इस टेस्ट को लगाया जाता है स्क्रीनिंग एंजाइमेटिक टेस्ट किट का इस्तेमाल करके या फिर G6PD quantitative assay kit का इस्तेमाल करके या फिर रैपिड डायग्नोस्टिक जो टेस्ट किट है जिसमें स्क्रीनिंग के लिए यूज़ किया जाता है ICT technique को या स्ट्रिप मेथड को, और इसकी वजह से फिर जाना जाता है कि G6PD का एंजाइम Red Blood Cells में मौजूद है या नहीं मौजूद। अभी हम बात करेंगे कि वो कौन सी वजह होती हैं जिसमें G6PD का लेवल बहुत ज़्यादा बुलंद हो जाता है, खून में हाई हो जाता है, इंक्रीज हो जाता है। तो वो वजह हैं हाइपर थायराइडिज्म, वायरल हेपेटाइटिस, अगर बहुत ज़्यादा खून ज़ाया हो जाए जिस्म से, हेपेटिक कोमा में, पर्नीशियस एनीमिया में, मेगालोब्लास्टिक एनीमिया में, मायोकार्डियल इंफार्क्शन में और इडियोपैथिक थ्रोम्बोसाइटोपेनिक परप्यूरा में जो G6PD का लेवल होता है तो वो खून में बुलंद हो जाता है। अभी हम बात करेंगे कि वो कौन सी मेडिकल कंडीशंस हैं जिसमें G6PD का लेवल कम हो जाता है या बिल्कुल मौजूद नहीं होता, डिफिशिएंसी होती है। तो वो वजह है जब G6PD बिल्कुल होता नहीं है सेल्स में, यानी G6PD की डिफिशिएंसी होती है, हेमोलिटिक एनीमिया जब होता है या फिर इन्फेक्शंस में G6PD का लेवल कम हो जाता है या बिल्कुल ख़त्म हो जाता है, यानी मौजूद नहीं होता। बहुत ज़्यादा शुक्रिया MLT Hub with kamran देखने के लिए। उम्मीद है ये लेक्चर आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, हमारे channel MLT Hub with kamran को सब्सक्राइब कीजिएगा। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।